Hello everyone, welcome back in our YouTube channel V two academy. JEE Main 2022 examination के पोस्टपोनमेंट को लेकर सेकेंड ऑफ अप्रैल 2022 यानी कि कल जो ट्विटर कैंपेन चला था वो काफी ज्यादा सफल रहा है। पिछले बार ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को जो ट्विटर कैंपेन चला था उसकी तुलना में, ठीक है, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को लगभग नब्बे हजार के आसपास ट्वीट हुआ था, ठीक है। लेकिन दोस्तों इस बार सेकेंड ऑफ अप्रैल 2022 को जो ट्विटर कैंपेन हुआ था उसके अंदर लगभग 200 के से प्लस यानी कि 2 लाख से प्लस ट्वीट किया गया है। दोस्तों आप लोग आंकड़ा को यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं, ये मॉर्निंग तक का आंकड़ा है। J double E hashtag J double E students want justice, इसको लेकर लगभग दो लाख उनतीस हजार ट्वीट हो चुका है, ठीक है, दो लाख उनतीस हजार ये मॉर्निंग तक का आंकड़ा है। तो देख सकते हैं पिछले बार की तुलना में ये काफी जो है वो सफल मुहिम रहा है इस बार का। हैं कि इस बार के ट्विटर कैंपेन काफी ज्यादा सफल रहा है, तो इसका इंपैक्ट हमारे jee main 2022 के एग्जामिनेशन पे क्या कुछ पड़ने वाली है और क्या एनटीए अब हमारे jee main के एग्जामिनेशन को पोस्टपोन करेगी, इन सभी मुद्दों को लेकर बात करेंगे। और अगर एग्जामिनेशन पोस्टपोन होती है तो इसकी नोटिफिकेशन एग्जामिनेशन के कितने दिन पहले तक आ सकती है, ठीक है। देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात निकलकर सामने आती है कि जब सुप्रीम कोर्ट लोग गए थे पिटीशन फाइल कर करके, तो वहां पे जब सुनवाई हुई तो सुनवाई ये हुई कि पहले आप एनटीए से जाकर के पूछिए, ठीक है, यानी कि एनटीए को रिप्रेजेंटेशन फाइल करिए। लेकिन जब लोग एनटीए के पास गए तो एनटीए ने रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट करने से साफ साफ मना कर दिया, ठीक है। एनटीए ने रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट नहीं किया, जिस कारण से एक बार फिर से ट्विटर कैंपेन चलाया गया। और इस बार का ट्विटर कैंपेन जो था दोस्तों पिछले बार की तुलना में काफी ज्यादा ट्रेंड पे रहा है, ठीक है। पिछले बार तो नब्बे हजार ही रहता, लेकिन इस बार लगभग दो लाख प्लस, दो लाख उनतीस हजार प्लस कर गया ट्वीट। तो दोस्तों इसको लेकर एनटीए का क्या कुछ प्रतिक्रियाएं हैं अब हम लोग ये समझते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीजें बताना चाहूंगा, फिर हम लोग तुरंत रिटर्न आते हैं। मैं आप सभी को बताना चाहूंगा अनअकैडमी एक बार फिर से सुपर थर्टी टेस्ट लेकर के आई है, ठीक है, बिल्कुल आप सभी के लिए फ्री है। आप लोग इस टेस्ट में फुल एंड फाइनल रिवीजन कर पाएंगे, तो आप लोग इस टेस्ट को जरूर ज्वाइन करिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का भी लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम को भी आप लोग ज्वाइन करके रखिए, वहां पे भी मैं आपको ये टेस्ट करवाता हूं, ठीक है। और ये टेस्ट डेली चलता है शाम को छह बजे, आप लोग इस टेस्ट में जरूर पार्टिसिपेट करें, बिल्कुल फ्री होती है ये टेस्ट। और साथ ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को लेकर भी टेस्ट सीरीज चलती है, ये भी बिल्कुल फ्री है, ठीक है। आपको सिर्फ कोड यूज करना है एम के बी टेन, बिल्कुल फ्री आपको ये टेस्ट मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री में। प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, 2011 से लेकर के 2021, 2020 तक के सारे क्वेश्चन। और जो कोई भी jee main और एडवांस के लिए अनलिमिटेड प्रैक्टिस उसके अलावा टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं तो आप लोगों को पहले लाइट मिल रहा था नौ सौ निन्यानवे में, ठीक है, लेकिन अभी ऑफर के तहत आप सभी को सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपया में मिल रहा है, ठीक है। तो जाकर के अभी आप इसे परचेज कर सकते हैं, आपको कई सारे बेनिफिट इसमें मिल जाता है। और ये jee main और एडवांस दोनों के लिए होगा, ठीक है। सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फ्री टेस्ट और ये अनअकैडमी लाइट का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर के परचेज करिए। और इसमें सबसे बड़ा यहाँ पे फायदा होगा, एम के भी टेन कोड यूज करिएगा तो आपको और भी टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो जा करके जल्दी से इसे परचेज करिए और फ्री टेस्ट को ज्वाइन करिए। यहां पर आप लोग साफ साफ देख सकते हैं, Supreme Court has directed to Submit the representation for JEE Mains to authorities. Some people already want for their representation but NTA neglected to accept them. NTA has not only ignored the students but also disrespected Supreme Court verdict. यहाँ पे साफ साफ कहा गया है कि एनटीए सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट के ही आ, को ही इग्नोर नहीं कर रही है, स्टूडेंट का ही अवहेलना नहीं कर रही है, जबकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का भी वहाँ पे अवहेल-, अवहेलना किया जा रहा है, उनके, उनको डिसरिस्पेक्ट दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ दोस्तों आप देख सकते हैं एनटीए हमारी बातों को बिल्कुल भी सुनने को लेकर तैयार नहीं है। लेकिन ये कल से पहले, कल जो ट्विटर कैंपेन इतना अधिक मात्रा में चला है, शायद इसके बाद कुछ सुनने को लेकर तैयार हो जाए, ठीक है। तो एनटीए को एक बार फिर से रिप्रेजेंटेशन फाइल किया जा रहा है। अब देखिए क्या कुछ अपडेट निकलकर सामने आती है। जो कुछ भी अपडेट आएगी सबसे पहले मैं अपने चैनल के माध्यम से आप सभी को प्रोवाइड करता रहूंगा। आप लोग देख सकते हैं सुखपाल सिंह टूर सर भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा लगे हुए हैं और हम लोग भी अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी को जागरूक करने का काम कर रहे हैं, ठीक है। जो कुछ भी अपडेट आएगा अपनी पढ़ाई को करते रहें, अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी ना रोके आ, दोस्तों, ठीक है। अब अपनी पढ़ाई को करते रहें बिल्कुल भी, जो कुछ भी अपडेट आएगा मैं आप सभी के साथ में शेयर करता ही रहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।